Hello students, welcome back to R Foundation. ये QUADRILATERAL chapter का लास्ट पार्ट है। इसमें हम लोग mid point theorem के बारे में पढ़ेंगे एंड इससे रिलेटेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए, mid point theorem यह कहता है कि किसी भी ट्रायंगल के दो साइड के मिड पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन सेगमेंट उस ट्रायंगल के थर्ड साइड के पैरेलल होगा। मतलब ये कि ये एक ट्रायंगल है, ABC एक ट्रायंगल है एंड ई मान लीजिए कि मिड पॉइंट है, ई ए बी का मिड पॉइंट है एंड एफ ए सी का मिड पॉइंट है। तो according to mid point theorem ये जो लाइन सेगमेंट है EF जो AB के मिड पॉइंट को एंड AC के मिड पॉइंट को कनेक्ट कर रहा है, ये लाइन सेगमेंट तीसरे साइड के पैरेलल होगा एंड इसका हाफ होगा, मतलब EF equal to half BC होगा। मिड पॉइंट का स्टेटमेंट सिर्फ इतना कहता है कि किसी भी ट्रायंगल में, ये ट्रायंगल है, किसी भी ट्रायंगल के किसी भी दो साइड के मिड पॉइंट को, ये किसी भी साइड के मिड पॉइंट का हो सकता है, यहाँ पे आप ये दोनों साइड ले लीजिए, तो ये दोनों साइड का जो मिड पॉइंट होगा इसको जोड़ने वाली ये जो लाइन सेगमेंट होगी ना, वो तीसरे लाइन के पैरेलल होगी एंड इससे डबल होगी। मतलब ये मान लीजिए कि O है तो EO equal to हो जाएगा हाफ AC, मतलब इससे ये दुगना है, अगर ये x है तो ये 2x हो जाएगा। एंड ये थ्योरम किसी भी टाइप के ट्रायंगल पे अप्लाई होता है। जैसे सपोज कीजिए कि ट्रायंगल का शेप कुछ इस तरह का है, ये मान लीजिए कि ट्रायंगल का शेप है, तो इसके किसी दो साइड का मिड पॉइंट ले लीजिए। ये ABC एक ट्रायंगल है, तो इसके इस साइड एंड इस साइड का मिड पॉइंट लीजिए, इस साइड का मिड पॉइंट इधर आएगा कहीं एंड इसका इधर आएगा। तो ये दोनों मिड पॉइंट को जो जोड़ने वाली लाइन सेगमेंट होगी, ये जो लाइन सेगमेंट है EF, ये हमेशा EF जो है पैरेलल होगा AC के एंड EF equal to हमेशा हाफ AC होगा। यही mid point theorem कहता है, बस इतना ही स्टेटमेंट है। एंड इसका सेकंड पार्ट ये है कि किसी ट्रायंगल में एक साइड का मिड पॉइंट, इस मिड पॉइंट से ये जो लाइन सेगमेंट पास हो रही है, अगर ये दूसरे लाइन के पैरेलल है तो ये थर्ड लाइन को बाइसेक्ट करेगी। मतलब अगर इस ट्रायंगल में ABC triangle में ई मिड पॉइंट है एंड EF जो लाइन सेगमेंट है ये BC के पैरेलल है, तो ये AC को बाइसेक्ट करेगी।
फर्स्ट स्टेटमेंट जो मैंने बताया आपको कि किसी भी ट्रायंगल के दो साइड का मिड पॉइंट को कनेक्ट करने वाली जो लाइन सेगमेंट होती है वो थर्ड साइड के पैरेलल होती है, इसी से ये सेकंड वाला स्टेटमेंट भी डिराइव हुआ है कि अगर इस ट्रायंगल में ABC triangle में ये ई मिड पॉइंट है तो ई मिड पॉइंट से अगर कोई पैरेलल लाइन ड्रॉ करें, ई मिड पॉइंट से अगर कोई लाइन सेगमेंट ड्रॉ करें BC के पैरेलल, तो ये लाइन सेगमेंट AC को मतलब कि अदर साइड को भी इक्वली डिवाइड करेगी या बाइसेक्ट करेगी। तो जैसे ऐसे समझिए कि इस क्वेश्चन में इस फिगर में आपको सिर्फ इतना इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है कि ई मिड पॉइंट है, ई मिड पॉइंट है एंड EF parallel है BC के। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये EF जो है ये बाइसेक्ट करेगा AC को। ये सेकेंड स्टेटमेंट हो गया। ये देखिए इस ये AF equal to CF हो जाएगा अगर ये ई मिड पॉइंट है एंड EF parallel है BC के। तो चलिए एक बार फिर से देखते हैं, फर्स्ट स्टेटमेंट देखते हैं। फर्स्ट स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग अगर ई मिड पॉइंट है एंड एफ मिड पॉइंट है, इसका मतलब अगर AE equal to EB है and AF equal to FC है, AE equal to EB है and AF equal to FC है, then EF जो है वो पैरेलल हो जाएगा, EF जो है वो पैरेलल हो जाएगा BC के, ये BC के पैरेलल हो जाएगा and EF equal to half BC हो जाएगा। ये फर्स्ट स्टेटमेंट है। एंड सेकेंड स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग देखिए, सेकेंड स्टेटमेंट में दिया हुआ है कि ये मिड पॉइंट है एंड ये पैरेलल है BC के, मतलब if E is mid point, ठीक है, E is mid point of AB, मतलब क्या दिया हुआ है, AE equal to EB है एंड EF ये इसके पैरेलल है, EF parallel BC, then क्या हो जाएगा, AF जो है FC के बराबर हो जाएगा। ये AF जो है FC के बराबर हो जाएगा क्योंकि ये लाइन जा करके इस लाइन को बाइसेक्ट कर देगा। तो ये था सेकंड स्टेटमेंट कि अगर ये मिड पॉइंट है एंड ये पैरेलल है तो ये इसको जा करके बाइसेक्ट कर देगा, तो ये सेकंड स्टेटमेंट हो गया। तो आप लोग ये अच्छे से समझ गए अब mid point theorem. ये देखिए किस तरह से ये प्रूफ होगा, जो मैंने mid point theorem आपको बताया वो उसी को यहाँ पे प्रूफ किया है। देखिए यहाँ पे ABC एक ट्रायंगल दिया हुआ है, ABC एक ट्रायंगल है जिसमें ये मिड पॉइंट है, तो मतलब ई मिड पॉइंट है तो ये इक्वल टू ये है एंड एफ मिड पॉइंट है तो ये इक्वल टू ये है, ठीक है, AF equal to FC है। तो आपको प्रूफ करना है कि EF parallel होगा BC के, EF किस तरह BC के पैरेलल होगा ये प्रूफ करना है। तो इसको प्रूफ करने के लिए हमने यहाँ पे BE के पैरेलल या AB के पैरेलल एक लाइन ड्रॉ करेंगे CD।
एंड EF को एक्सटेंड कर देंगे इस तरह से आगे की ओर। तो ये इसके पैरेलल है, AB के पैरेलल हमने CD draw किया है एंड क्वेश्चन में दिया हुआ कि ये इसके इक्वल है एंड ये इसके इक्वल है, क्योंकि E and F mid point है, E and F mid point है, पहले से दिया हुआ है। हम लोगों को प्रूफ करना है कि ये इसके पैरेलल है, EF जो है BC के पैरेलल है। तो ये दोनों ट्रायंगल में देखिए AEF, ये दोनों ट्रायंगल में AEF ये ट्रायंगल में, एंड नेक्स्ट है CDF, ये दोनों ट्रायंगल में देखिए ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये एंगल एंड ये एंगल इक्वल हो जाएगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल है। एंड जैसे ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हो गया एंड ये वाला एंगल इस एंगल के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि ये इसके पैरेलल है एंड ये एक ट्रांसवर्सल का काम करेगा, तो ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है जिसके वजह से ये दोनों इक्वल हो जाएगा। इसका मतलब ये एंगल इसके इक्वल हो गया, मतलब ये x मान लीजिए तो ये भी x हो जाएगा, ये अगर y है तो ये भी y हो जाएगा and AF side CF side के बराबर है क्योंकि ये एक मिड पॉइंट है, तो ये साइड और ये साइड इक्वल हो गया, मतलब angle side angle, angle side angle से ये कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया, कॉन्ग्रुएंट हो गया तो ये साइड है इसके बराबर हो जाएगा। अगर ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया तो CD equal to AE हो जाएगा। अब देखिए CD equal to AE हो गया एंड ये दोनों पहले से बराबर है क्योंकि E भी मिड पॉइंट है, तो AE equal to EB लिख सकते हैं। इसका मतलब CD equal to EB हो गया। ये देखिए CD, ये CD equal to EB हो गया। तो ये एक ऐसा QUADRILATERAL है जिसमें ये लाइन इस लाइन के बराबर है एंड ये दोनों पैरेलल है, मतलब एक ऐसा QUADRILATERAL जिसका one pair of opposite side equal है एंड पैरेलल है, तो ये एक पैरेललोग्राम हो गया, ये एक पैरेललोग्राम हो गया। एंड ये जब पैरेललोग्राम हो गया तो इसका ये दोनों साइड आपस में पैरेलल हो जाएगा, क्योंकि एक पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड हमेशा पैरेलल होता है, तो ये इसके पैरेलल हो गया। एंड नेक्स्ट देखिए ये इसके बराबर भी हो जाएगा। एक पैरेललोग्राम में अपोजिट साइड सिर्फ पैरेलल ही नहीं होता, इक्वल भी होता है, तो ये दोनों साइड आपस में इक्वल हो जाएगा। पैरेलल तो मैंने प्रूफ कर दिया, हम लोगों को दो पॉइंट प्रूफ करना था, पहला तो कि ये इसके पैरेलल है एंड दूसरा ये बताना था कि ये EF जो है ये हाफ होगा BC के। तो पहला हमने प्रूफ किया कि ये इसके पैरेलल है एंड नेक्स्ट देखिए जब ये दोनों को हमने कॉन्ग्रुएंट करा था तो क्या हुआ था, जब ये दोनों ट्रायंगल को हमने कॉन्ग्रुएंट किया था तो ये साइड इसके बराबर हुआ था एंड ये साइड इसके बराबर हुआ था एंड ये जो साइड है वो इसके बराबर हुआ था। इसका मतलब जितना ये है उतना ही ये भी है। इसका मतलब क्या हुआ, अगर ये दोनों बराबर है, ये दोनों लाइन अगर बराबर है, इसका मतलब ED equal to हम लोग लिख सकते हैं, सॉरी ये EF है ना, EF equal to हम लोग लिख सकते हैं हाफ ED। ये और ये बराबर हुआ ना दोनों, तो ये जो है पूरा का हाफ हो जाएगा, तो EF equal to half ED। And देखिए ये पैरेललोग्राम में opposite side equal and parallel होगा। ये जो पैरेललोग्राम है इसमें opposite side equal and parallel होगा, तो हम लोग ये कह सकते हैं कि ये जो ED जो है ये इक्वल होगा BC के, ED equal होगा BC के, तो यहाँ पे हम लोग ED के जगह BC लिख सकते हैं, तो ये टोटल हो जाएगा ये वाला EF equal to half और ये BC। ये देखिए ED equal to half BC, यही हम लोगों को यहाँ पे प्रूफ करना था। EF equal to, sorry EF equal to half BC, यही हम लोगों को प्रूफ करना था। तो ये EF equal to half BC हो गया एंड ये पैरेलल भी प्रूफ हो गया, तो ये mid point theorem proof हो गया। नेक्स्ट पॉइंट भी इसी तरह प्रूफ होगा। नेक्स्ट पॉइंट में आपको प्रूफ ये करना है कि ये तो पहले से इक्वल दिया हुआ है एंड ये आपस में पैरेलल भी दिया हुआ है, आपको प्रूफ करना है कि ये इसके बराबर है। तो इसमें भी आपको इसी तरह से ये एक्सटेंड करना होगा, ये BE parallel CD आपको एक्सटेंड करना होगा। एंड देखिए ये जो QUADRILATERAL बना इसमें इसके पैरेलल इसको आपने ड्रॉ किया एंड ये इसके पैरेलल पहले से दिया हुआ है, इसका मतलब कि ये भी एक पैरेललोग्राम हो गया। इसके पैरेलल आपने इसको ड्रॉ किया एंड ये पहले से पैरेलल दिया हुआ है, ये पहले से पैरेलल दिया हुआ है, तो एक ऐसा QUADRILATERAL जिसका both pair of opposite side parallel है वो एक पैरेललोग्राम हो जाएगा। तो ये आपका एक पैरेललोग्राम बन गया। अब ये दोनों ट्रायंगल में देखिए, ये दोनों जो ट्रायंगल है इसमें देखिए अच्छे से, ये साइड ये एंगल इस एंगल के बराबर हो जाएगा, जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में हुआ था। ये इसके पैरेलल है तो ये एंड ये ट्रांसवर्सल का काम करेगा, तो ये अल्टरनेट इंटीरियर एंगल हो गया एंड ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हो गया, इक्वल हो गया वर्टिकली अपोजिट एंगल से। एंड ये एक पैरेललोग्राम था, पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड इक्वल होता है एंड पैरेलल होता है, तो ये BE equal to CD हो जाएगा, ये BE equal to CD हो जाएगा, ध्यान रखिएगा इस बात को, ये BE equal to CD हो जाएगा and BE equal to EA पहले से दिया हुआ है, BE equal to EA question में दिया हुआ है कि ये जो है मिड पॉइंट है, तो BE equal to EA हम लोग लिख सकते हैं, इसका मतलब CD equal to EA हो गया।
तो देखिए ये दोनों ट्रायंगल में फिर से देखिए, ये एंगल इस एंगल के बराबर हो गया, ये एंगल इस एंगल के बराबर हो गया, एंड ये जो साइड है, ये जो जेड साइड है, ये इस साइड के बराबर हो गया। तो ये कॉन्ग्रुएंट हो गया एंगल एंगल साइड से, ये दो एंगल और ये साइड, तो एंगल एंगल साइड से ये कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो अब क्या हो जाएगा, ये साइड इसके बराबर, ये साइड इसके बराबर हो जाएगा, एंड ये साइड जो है इसके बराबर हो जाएगा। इसका मतलब कि एफ मिड पॉइंट है। यही प्रूफ हम लोगों को करना था कि एफ मिड पॉइंट है, मतलब AF equal to CF हो जाएगा। तो ये प्रूफ हो गया। तो यही mid point theorem था। अब इससे रिलेटेड हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें सेकेंड स्टेटमेंट को प्रूफ किया है जो हमने अभी प्रूफ किया। यहाँ पे देखिए कि एक क्वेश्चन है, ये तीनों पॉइंट मिड पॉइंट है एंड इसी को ज्वाइन करके एक ट्रायंगल बना है। अब इस क्वेश्चन में आपको प्रूफ करना है कि ये जो ट्रायंगल है इसमें चार तरह का ट्रायंगल बना। देखिए एक ये ट्रायंगल है, दूसरा ये ट्रायंगल है, तीसरा ट्रायंगल ये बना एंड ये रहा चौथा ट्रायंगल। तो इसमें आपको बताना है कि ये चारों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट है। इसमें चारों ट्रायंगल को आपस में कॉन्ग्रुएंट करना है। तो अगर आप एक ट्रायंगल को बाकी जैसे इसको इसके कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दें, फिर इसको इसके कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दें, इसको इसके कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर दें, तो चारों आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। मतलब अगर एक ट्रायंगल को आप बाकी ट्रायंगल के साथ कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देंगे तो ये चारों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। तो देखिए इसको कैसे करेंगे। देखिए सब मिड पॉइंट है, ई भी मिड पॉइंट है, एफ भी मिड पॉइंट है एंड डी भी मिड पॉइंट है। तो ये डी एफ जो है BE के बराबर होगा, क्योंकि BE एक मिड पॉइंट है एंड mid point theorem के according half of BC DF के इक्वल होगा। देखिए ये DF जो है ये पूरा के हाफ होगा ना mid point theorem के अकॉर्डिंग, तो DF equal to हो जाएगा हाफ ऑफ BC and ये हाफ ऑफ BC, ये BE equal to, ये जो BE है ये भी हो जाएगा हाफ ऑफ BC, क्योंकि ये एक मिड पॉइंट है। BE जो है ये पूरे के हाफ हो जाएगा, तो BE equal to half of BC हो गया and DF equal to half of BC, ये mid point theorem से। तो ये देखिए half of BC half of BC मतलब BE equal to DF। मैं बस इतना कहना चाह रहा हूँ कि ये जो है इसके बराबर हो जाएगा। उसी तरह ये भी मिड पॉइंट है, तो ये जो लाइन है ये इसके बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये जो EF जो लाइन है, ये जो EF है वो ये पूरा AB के हाफ होगा। ये जो EF है अगर ये x है तो ये पूरा 2x हो जाएगा एंड ये मिड पॉइंट है तो ये भी इतना x हो जाएगा, ये जो इतना है x हो जाएगा, इसका मतलब कि ये भी इसके बराबर होगा। उसी तरह ये जो है इसके बराबर हो जाएगा या इसके बराबर हो जाएगा mid point theorem से ही। अब हमको एक ट्रिएंगल को बाकी ट्रिएंगल से कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। तो ये मान लीजिए कि ये दो ट्रिएंगल है, ये एक ट्रिएंगल है एंड ये, पहले तो ये देखिए कि ये इसके पैरेलल है एंड इक्वल है। mid point theorem के अकॉर्डिंग ये इसके पैरेलल होगा एंड इक्वल होगा, या फिर ये जो है इसके पैरेलल एंड इक्वल होगा। ये दोनों लाइन आपस में पैरेलल एंड इक्वल होगा, इसका मतलब कि ये एक पैरेललोग्राम है। उसी तरह ये जो है इसके पैरेलल एंड इक्वल होगा, इसका मतलब ये भी एक पैरेललोग्राम है। एंड इसी तरह से ये इसके इक्वल एंड पैरेलल होगा तो ये भी एक पैरेललोग्राम हो गया। मतलब ऐसे देखिए, ये अगर एक पैरेललोग्राम हो गया तो ये साइड इसके इक्वल हो जाएगा एंड ये साइड इसके इक्वल हो जाएगा एंड ये अपोजिट एंगल जो है, ये मान लीजिए कि दो ट्रिएंगल बना तो ये साइड इसके इक्वल एंड ये साइड इसके इक्वल एंड ये अपोजिट एंगल इक्वल होता है पैरेललोग्राम का, तो साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्रिएंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। उसी तरह इस QUADRILATERAL में लीजिए, ये दो ट्रिएंगल जो फॉर्म हुआ तो ये साइड इस साइड के इक्वल हो जाएगा एंड ये साइड इस साइड के इक्वल हो जाएगा एंड ये वाला एंगल आपस में इक्वल हो जाएगा। या फिर ऐसे भी देख लीजिए कि ये साइड इस साइड के इक्वल हुआ, ये साइड इस साइड के इक्वल हुआ और ये जो है बीच में कॉमन साइड हो गया, तो साइड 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 से ये दोनों एंगल, ये दोनों ट्रिएंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया। तो इसी तरह आपस में ये सारा ट्रिएंगल कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा, ये इसके भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा एंड ये इसके भी कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा एंड ये इसके भी कॉन्ग्रुएंट हो गया, मतलब इसका चारों ट्रिएंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में L M and N तीन पैरेलल लाइन दिया हुआ है and P and Q transverse है एंड ये P जो लाइन है इसको L M N इस तरह से डिवाइड किया है कि AB equal to BC हो गया है, ये दोनों आपस में बराबर है, ये बराबर है and L M N parallel है। इस क्वेश्चन में सिर्फ दो ही इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, पहला तो कि L parallel M है एंड M parallel N है, मतलब आपस में सब पैरेलल है and AB equal to BC है। अब इसमें आपको बताना है कि ये इसके बराबर होगा, मतलब आपको प्रूफ करना है कि FE equal to ED होगा, ये आपको प्रूफ करना है ये दोनों को इक्वल। तो देखिए इस फिगर में इस ट्रायंगल को देखिए अच्छे से, ये तीनों पैरेलल है, इसका मतलब ये लाइन जो है इसके पैरेलल होगा, ये लाइन जो है इसके पैरेलल होगा एंड ये ये AB जो है BC के बराबर दिया हुआ है, तो इस ट्रिएंगल में ये लाइन इसके पैरेलल है एंड ये लाइन जो है मिड पॉइंट से जा रहा है, AC के मिड पॉइंट से जा रहा है, तो ये जा करके इसको इक्वली बाइसेक्ट, इसको बाइसेक्ट कर देगा, इसको इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देगा। तो इससे क्या हो गया, ये जो है इसके बराबर हो गया, AG equal to GF हो जाएगा। देखिए सिर्फ इस ट्रिएंगल में देखिए ये इसके बराबर है एंड ये इसके पैरेलल है, तो मिड पॉइंट के थ्योरम के अकॉर्डिंग सेकंड जो स्टेटमेंट था उसके अकॉर्डिंग ये इसके बराबर हो जाएगा, मतलब ये इसके बराबर है, AG equal to GF हो गया। अब सेकेंड ट्रिएंगल में देखिए, ये जो ट्रिएंगल है इसमें देखिए ये इसके बराबर है एंड ये इसके पैरेलल है। क्वेश्चन में ये तीनों आपस में पैरेलल दिया हुआ है ना, तो ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके बराबर है, तो यहाँ पे भी सेकंड स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग ये जो है FD को बाइसेक्ट कर देगा, मतलब ये और ये आपस में बराबर हो जाएगा। देखिए ये इसके इक्वल दिया हुआ है एंड ये दोनों आपस में पैरेलल दिया हुआ है, तो ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा mid point theorem के सेकंड स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्या हो गया, FE equal to ED हो गया। यही हम लोगों को प्रूफ करना था यहाँ पे। ये देखिए FE equal to ED, यही हम लोगों को प्रूफ करना था। तो ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया, ये सॉल्व हो गया। नेक्स्ट है एक्सरसाइज 8.2। देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि ABCD एक QUADRILATERAL है, ABCD एक QUADRILATERAL है एंड PQRS ये सारा मिड पॉइंट है एंड AC एक डायगोनल है। अब आपको बताना है कि SR parallel AC, मतलब ये SR जो है ये AC के पैरेलल है। तो ये ट्रिएंगल लीजिए ACD, ACD triangle में देखिए ये मिड पॉइंट है, क्वेश्चन में दिया हुआ है, एंड मिड पॉइंट को जोड़ने वाली एक ट्रिएंगल में दो साइड के मिड पॉइंट को जोड़ने वाली लाइन हमेशा तीसरे लाइन के पैरेलल होती है। यही आपको प्रूफ करना है कि SR parallel AC है, तो ये SR parallel हो गया AC के एंड SR parallel AC तो होगा ही, एंड mid point theorem के अकॉर्डिंग ही ये जो है AC का हाफ होगा, मतलब SR equal to half AC होगा। तो ये सेकंड पॉइंट भी प्रूफ हो गया। नेक्स्ट पॉइंट प्रूफ करना है कि PQ equal to SR, ये PQ and SR को इक्वल प्रूफ करना है। तो ये देखिए इसको माइंड में रखिए। नेक्स्ट अब इस ट्रिएंगल में देखिए, ये जो ट्रिएंगल है इसमें देखिए ये मिड पॉइंट है, ये भी मिड पॉइंट है। मिड पॉइंट को जोड़ने वाली जो लाइन सेगमेंट होती है वो तीसरे लाइन के पैरेलल होती है एंड हाफ होती है। तो इसके अकॉर्डिंग ये जो PQ है, PQ जो है AC के पैरेलल हो जाएगा एंड PQ जो है हाफ ऑफ AC हो जाएगा, हाफ ऑफ AC हो जाएगा, ये इसके हाफ हो जाएगा। तो ये देखिए ये सेकंड है, ये पहला है SR equal to half AC and second है PQ equal to half AC। तो ये दोनों स्टेटमेंट से हो जाएगा SR equal to PQ। यही यहाँ पे प्रूफ करना था, SR equal to PQ। तो सेकेंड स्टेटमेंट भी प्रूफ हो गया। नेक्स्ट प्रूफ करना है PQRS is a parallelogram. ये जो PQRS है ये एक पैरेललोग्राम है। तो देखिए हमने क्या प्रूफ किया, हमने प्रूफ किया कि ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है, इसका मतलब ये तीनों आपस में पैरेलल हो जाएगा। ये इसके पैरेलल है एंड ये भी इसके पैरेलल है। ये देखिए SR parallel to AC, SR parallel to AC and PQ parallel to AC, PQ parallel to AC। तो ये इसके पैरेलल एंड ये इसके पैरेलल, इसका मतलब SR, ये SR जो है इसके पैरेलल हो जाएगा, SR parallel हो जाएगा PQ के एंड SR equal है PQ के। ये देखिए SR equal है PQ के, तो SR equal भी हो जाएगा PQ के। तो अब इस QUADRILATERAL में देखिए यह एक ऐसा QUADRILATERAL है जिसमें ये जो अपोजिट साइड है ये इक्वल है एंड पैरेलल है, तो ये एक पैरेललोग्राम हो गया। एक ऐसा QUADRILATERAL जिसका one pair of opposite side parallel and equal हो वो एक पैरेललोग्राम कहलाता है। तो ये एक पैरेललोग्राम हो गया। तो ये फर्स्ट क्वेश्चन सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ABCD is a rhombus. ये ABCD एक रोम्बस है। PQRS are the mid points of the side AB BC CD and DA। ये PQRS ये मिड पॉइंट हो गया। So that quadrilateral PQRS is a rectangle. ये जो QUADRILATERAL बना PQRS यह एक rectangle है, ये आपको बताना है। तो इसको rectangle, ये PQRS को एक rectangle बताने के लिए आपको प्रूव करना होगा कि PQRS एक QUADRILATERAL है जिसका एक एंगल 90 डिग्री है। PQRS एक ऐसा QUADRILATERAL है जिसका एक एंगल, सॉरी PQRS एक parallellogram है जिसका एक एंगल 90 डिग्री है, तो ये rectangle हो जाएगा। तो देखिए इसको कैसे करेंगे। सबसे पहले एक डायगोनल ड्रॉ करेंगे हम लोग रोम्बस का। ये एक डायगोनल ड्रॉ किए। अब जो जिस तरह से ये पिछला क्वेश्चन को हमने करा था कि ये जो दो ट्रायंगल बना था इसमें ये इसके पैरेलल एंड हाफ था एंड इसी तरह से इसमें ये इसके पैरेलल था एंड हाफ था, तो ये दोनों आपस में इक्वल एंड पैरेलल हो गया था। उसी तरह यहाँ पे भी होगा। ये देखिए ये जो ट्रायंगल बना ये दोनों मिड पॉइंट है, तो ये इसके पैरेलल हो जाएगा। उसी तरह ये वाला इसके पैरेलल हो जाएगा, इधर से देखिएगा तो, इस ट्रायंगल में देखिएगा तो ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है, तो ये दोनों आपस में पैरेलल हो जाएगा, ये दोनों आपस में पैरेलल हो गया एंड ये दोनों इक्वल भी हो जाएगा क्योंकि SP equal to होगा half BD, SP equal to half BD होगा एंड RQ, ये जो RQ है, RQ equal to भी हाफ BD होगा, हाफ BD होगा, तो SP equal to RQ हो जाएगा, SP equal to RQ हो जाएगा। तो देखिए ये जो PQRS है, PQRS एक ऐसा QUADRILATERAL है जिसका ये जो one pair of opposite side parallel है एंड इक्वल है, तो PQRS एक पैरेललोग्राम हो गया, PQRS एक पैरेललोग्राम हो गया। अब हम लोगों को प्रूफ करना है कि इसका एक एंगल 90 डिग्री है। तो देखिए एक और डायगोनल ड्रॉ कर लेते हैं। देखिए PQRS एक पैरेललोग्राम है, आपको पता है कि रोम्बस का डायगोनल एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करता है। ये रोम्बस का प्रॉपर्टी होता है कि रोम्बस का डायगोनल एक दूसरे को हमेशा 90 डिग्री पे कट करता है, तो ये 90 डिग्री है, ठीक है। अब ये एक पैरेललोग्राम है, ये एक पैरेललोग्राम हमने अभी प्रूफ करा, इसका मतलब कि ये साइड इसके पैरेलल है। जैसे अभी हमने प्रूफ किया कि ये जो है इसके पैरेलल था एंड ये इसके पैरेलल था, मतलब ये, ये और ये आपस में तीनों पैरेलल है, ठीक है। एंड उसी तरह से ये, ये एंड ये भी आपस में पैरेलल हो जाएगा। तो इसको एक को देखिए, ये एक QUADRILATERAL को देखिए, ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है, तो ये भी एक पैरेललोग्राम हो जाएगा। ये एक पैरेललोग्राम हो गया जिसका एक एंगल ये 90 डिग्री है। रोम्बस का डायगोनल एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करता है, तो ये 90 डिग्री है। अब एक ऐसा पैरेललोग्राम जिसका एक एंगल 90 डिग्री है, तो ये एक rectangle हो जाएगा। अब ये rectangle हो गया तो इसका ये वाला एंगल भी 90 डिग्री हो गया, ठीक है। अब ये QUADRILATERAL में देखिए, ये पैरेललोग्राम में देखिए, ये पहले से पैरेललोग्राम प्रूफ्ड था ही, अब इसका एक एंगल 90 डिग्री भी हम लोगों ने प्रूफ कर दिया, ये एक एंगल 90 डिग्री भी प्रूफ हो गया। ये देखिए ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है एंड ये इसके पैरेलल है, तो ये एक पैरेललोग्राम हो गया जिसका एक एंगल 90 डिग्री है, क्योंकि डायगोनल रोम्बस का एक दूसरे को 90 डिग्री पे कट करता है, तो ये एक पैरेललोग्राम बन गया एंड ये 90 डिग्री है, इसीलिए ये भी 90 डिग्री हो जाएगा क्योंकि पैरेललोग्राम का अपोजिट एंगल इक्वल होता है। तो ये जो पैरेललोग्राम बना था इसका एक एंगल 90 डिग्री भी प्रूफ हो गया, तो एक ऐसा पैरेललोग्राम जिसका एक एंगल 90 डिग्री है, ये एक rectangle हो जाएगा। ये सेकंड क्वेश्चन था। थर्ड क्वेश्चन है ABCD is a rectangle, ABCD एक rectangle है, PQRS are the mid point, PQRS mid point है। So that quadrilateral PQRS is a rhombus. इसमें आपको PQRS को rhombus proof करना है। तो rhombus proof करने के लिए इसको आपको parallellogram प्रूफ करना होगा और चारों साइड को इक्वल प्रूफ करना होगा। PQRS को rhombus proof करने के लिए आपको इसको parallellogram प्रूफ करना होगा एंड इसके चारों साइड को इक्वल प्रूफ करना होगा। तो इसको parallellogram तो आप इजीली प्रूफ कर दीजिएगा, जिस तरह से इस क्वेश्चन में किया था या फिर जिस तरह से सेकंड क्वेश्चन में किया। ये एक डायगोनल बना लीजिए और ये मिड पॉइंट है ही, तो ये इसके पैरेलल हो जाएगा एंड ये इसके पैरेलल हो गया, इसका मतलब कि ये एक parallellogram हो गया। अब मेन क्वेश्चन है हम लोगों को कि इसके चारों साइड को इक्वल किस तरह से प्रूफ करें। तो देखिए इसमें ये दो ट्रायंगल लीजिए, ये एक ट्रायंगल है एंड एक ये ट्रायंगल लीजिए, ये दो ट्रायंगल पे फोकस करिए। ये देखिए P mid point है, इसका मतलब ये साइड इस साइड के बराबर होगा, ये एंगल 90 डिग्री होगा क्योंकि ये एक rectangle है, ABCD एक rectangle है एंड ये साइड इस साइड के बराबर होगा क्योंकि rectangle का अपोजिट साइड बराबर होता है, मतलब AD equal to BC होगा एंड ये दोनों मिड पॉइंट है तो हाफ ऑफ AD भी इक्वल होगा हाफ ऑफ BC के, इसका मतलब ये साइड इसके बराबर होगा। ठीक है, तो side angle side, side angle side से ये ट्रायंगल इसके कॉन्ग्रुएंट हो गया, तो ये साइड इसके इक्वल हो गया। देखिए ये साइड इसके इक्वल हो गया। तो इस ये जो फिगर बना है इसको हम लोग सेपरेट ड्रॉ करते हैं, तो ये कुछ इस तरह का फिगर बनेगा जिसमें ये P है, ये Q है, ये R है एंड ये S है। हमने इसको एक parallellogram प्रूफ कर दिया था, parallellogram प्रूफ किया, इसका मतलब ये इसके बराबर होगा एंड पैरेलल होगा एंड ये इसके बराबर होगा एंड पैरेलल होगा। अब ये सेकेंड टाइम हमने क्या करा, ये साइड और ये साइड को इक्वल प्रूफ कर दिया, मतलब ये जो SP ये जो बना, ये जो SP है इसको हमने प्रूफ कर दिया PQ के इक्वल, ये PQ के इक्वल प्रूफ कर दिया, मतलब ये जो SP है ये PQ के इक्वल है। तो देखिए SP PQ के इक्वल प्रूफ कर दिया एंड पहले से SP equal है QR के, ये SP जो है QR के इक्वल होगा क्योंकि ये एक parallellogram हमने प्रूफ करा, तो ये QR के इक्वल हो गया। तो अब देखिए इस तरह से चारों साइड इक्वल हो जाएगा। ये देखिए SP जो है QR के इक्वल है एंड SP PQ के इक्वल हमने प्रूफ किया एंड PQ जो है SR के इक्वल होगा क्योंकि ये एक parallellogram है। तो क्या हुआ, चारों साइड आपस में इक्वल हो गया। तो PQRS एक ऐसा parallellogram है जिसका सारा साइड इक्वल है एंड ऐसे parallellogram को हम लोग rhombus कहते हैं। तो ये भी प्रूफ हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, इस नेक्स्ट क्वेश्चन में ABCD एक trapezium है एंड ये इसके पैरेलल है एंड ये मिड पॉइंट है, ई जो है मिड पॉइंट है AD का। आपको बताना है कि ये जो EF है ये BC को बाइसेक्ट कर रहा है, इसका मतलब आपको बताना है कि ये दोनों आपस में इक्वल है। तो ये क्वेश्चन हमने किया था यहाँ पे, जिस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ था उसी तरह से ये भी सॉल्व हो जाएगा। ये देखिए ये एक ट्रायंगल बना जिसमें ये दोनों आपस में पैरेलल है, तो एंड ये वाला मिड पॉइंट है, ई जो है मिड पॉइंट है, तो ये दोनों भी आपस में इक्वल हो जाएगा, ये भी मिड पॉइंट हो जाएगा। ये मान लीजिए कि ओ है तो ओ भी मिड पॉइंट हो जाएगा। अब ये नेक्स्ट ट्रायंगल में देखिए, ये जो नेक्स्ट ट्रायंगल बना ये इसके पैरेलल है, ये trapezium है एंड ये दोनों आपस में पैरेलल है, और ये भी ये इसके पैरेलल है तो ये इसके भी पैरेलल हो जाएगा। तो ये इसके पैरेलल है एंड ये मिड पॉइंट भी है, इस साइड का ये मिड पॉइंट है तो इसको ये बाइसेक्ट कर देगा, इस लाइन को बाइसेक्ट कर देगा, तो क्या हुआ, ये BF जो है CF के इक्वल हो जाएगा, ये इसके इक्वल हो जाएगा। यही प्रूफ करना है, F is the mid point of BC, F जो है BC के मिड पॉइंट है, ये प्रूफ हो गया। तीन क्वेश्चन और बचा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in a parallelogram ABCD, ABCD एक पैरेललोग्राम है, E and F are the mid points of the side AB and CD, E and F mid point है, so that line segment AF and EC, AF and EC trisect कर रहा है BD को, मतलब ये दोनों लाइन इसको ट्राइसेक्ट कर रहा है, मतलब आपको बताना है कि इसके बराबर ये बराबर ये है, ये दोनों लाइन इसको ट्राइसेक्ट कर रहा है इस लाइन को, इसका मतलब आपको ये तीनों को इक्वल प्रूफ करना है। देखिए क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इसको आप वीडियो पॉज करके खुद से सॉल्व कीजिए, नहीं सॉल्व होगा उसके बाद ये सॉल्यूशन देखिए। देखिए इसमें ये इसके पैरेलल है एंड बराबर भी है, AB parallel DC है, क्योंकि ABCD एक पैरेललोग्राम है तो AB parallel DC होगा and AB equal to DC होगा। पैरेललोग्राम का अपोजिट साइड पैरेलल होता है एंड इक्वल होता है, तो half of AB half of DC के बराबर होगा। ये देखिए half of AB half of DC के बराबर होगा एंड आपको पता है कि E and F mid point है, तो हाफ ऑफ AB, ये AB का हाफ हम लोग AE लिख सकते हैं, मतलब half of AB equal to AE लिख सकते हैं and half of DC के जगह, हाफ ऑफ DC के जगह FC लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हाफ ऑफ DC के जगह FC लिख देंगे, इसका मतलब AE equal to FC आ गया। ये देखिए AE equal to FC आ गया एंड ये पैरेलल पहले से है, ये पूरा इसके पैरेलल है। तो इस QUADRILATERAL में देखिए ये साइड इस साइड के इक्वल एंड पैरेलल है, इसका मतलब ये एक पैरेललोग्राम हो गया, ये एक पैरेललोग्राम हो गया। अब अगर ये एक पैरेललोग्राम हो गया तो ये साइड इस साइड के इक्वल हो जाएगा, क्योंकि पैरेललोग्राम में opposite side parallel and equal होता है, तो ये साइड इसके पैरेलल एंड इक्वल हो गया, ये बात ध्यान में रखिए। अब देखिए हम लोगों को प्रूफ करना है कि ये इक्वल टू ये एंड ये है, DP equal to PQ equal to QB है, ठीक है। हम लोगों को ये प्रूफ करना है इसके इक्वल टू ये इक्वल टू ये, एंड हम लोगों को एक चीज़ पता चला कि ये और ये आपस में पैरेलल है। तो अब हम लोग इस ट्रायंगल में देखेंगे, इस ट्रायंगल में देखिए ये मिड पॉइंट है एंड ये इसके पैरेलल है। अभी हमने प्रूफ किया ना कि ये एक पैरेललोग्राम है, तो ये इसके पैरेलल है एंड ये मिड पॉइंट है, इसका मतलब ये इसको बाइसेक्ट करेगा, इसको बाइसेक्ट करेगा ये लाइन, इसका मतलब ये इसके इक्वल हो जाएगा। ये जो PQ है ये इक्वल हो जाएगा QB के, ठीक है, ये इसके इक्वल हो जाएगा। देखिए इस क्वेश्चन में हम लोगों को प्रूफ करना था DP equal to PQ equal to QB, ठीक है। हमने प्रूफ कर दिया था कि ये एक पैरेललोग्राम है जिसके वजह से ये इसके पैरेलल हो गया, जिसके वजह से ये इसके पैरेलल हो जाएगा। तो इस ट्रायंगल में देखिए ये दोनों आपस में पैरेलल है एंड ये मिड पॉइंट है, तो ये लाइन इसको बाइसेक्ट कर देगा, तो इसको अगर बाइसेक्ट कर दिया तो ये दोनों आपस में इक्वल हो गया, मतलब PQ equal to QB हो गया, ये QB होगा यहाँ पे। अब देखिए नेक्स्ट ये वाला ट्रायंगल देखिए, ये इसके पैरेलल है क्योंकि ये एक पैरेललोग्राम है, ठीक है, तो ये आपस में पैरेलल है एंड ये मिड पॉइंट है, ई ये जो F है ये मिड पॉइंट है एंड ये इसके पैरेलल है, तो यहाँ पे ये FP जो है इसको बाइसेक्ट कर देगा QD को, ठीक है। तो यहाँ से आ जाएगा ये DP equal to PQ आ जाएगा, ये दोनों आपस में इक्वल हो जाएगा। तो ये देखिए DP equal to PQ, यहाँ पे देखिए PQ equal to QB and PQ equal to DP है, तो इसके इक्वल टू DP भी लिख सकते हैं। अब ये दोनों देखिए यही तो प्रूफ करना था, DP equal to PQ equal to QB, ये QB, तो ये प्रूफ हो गया, तो ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, so that the line segment joining the mid points of the opposite sides of a quadrilateral bisect each other. यहाँ पे मान लीजिए कि ये कोई QUADRILATERAL है, तो इसका जो अपोजिट साइड के मिड पॉइंट को, ये देखिए ABCD एक QUADRILATERAL है, तो इसके अपोजिट साइड के मिड पॉइंट को जो लाइन सेगमेंट जोड़ रहा है वो एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है। इसका मतलब ये PQRS, ये देखिए line segment joining the mid points of the opposite side of a quadrilateral, ये अपोजिट साइड का मिड पॉइंट ये है, सॉरी ये साइड का मिड पॉइंट Q है, AB side का मिड पॉइंट Q है एंड AB side का अपोजिट साइड है DC जिसका मिड पॉइंट S है।
एस है ये। तो बताना है कि ये जो QS है सिमिलरली AD का मिड पॉइंट है P and AD के अपोजिट साइड है BC जिसका मिड पॉइंट है R। तो ये जो QS and PR है ये एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रहा है, मतलब ये इसके बराबर है एंड ये इसके बराबर है। ये आपको प्रूफ करना है। तो देखिए इसको कैसे प्रूफ करेंगे। वीडियो पॉज करके पहले खुद से प्रूफ कीजिए, उसके बाद ये सॉल्यूशन देखिए। इस तरह से हम लोग एक QUADRILATERAL बनाए। ये QUADRILATERAL का रोम्बस है, सॉरी डायगोनल है, ABCD quadrilateral का ये डायगोनल है BD। इस फिगर में देखिए, इस ट्रिएंगल में देखिए, जो ट्रिएंगल बना आप इस ट्रिएंगल में देखिए, ये दोनों मिड पॉइंट है। तो मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली ये जो लाइन सेगमेंट है PQ, ये पैरेलल होगी DB के, ये DB के पैरेलल होगी। सिमिलरली इस ट्रिएंगल में देखिए, mid point theorem से होगा, ये भी मिड पॉइंट है एंड ये भी मिड पॉइंट है, S भी मिड पॉइंट है, आर भी मिड पॉइंट है। तो इस केस में SR parallel हो जाएगा DB के, SR DB के पैरेलल हो जाएगा एंड इसका हाफ भी होगा, ठीक है, हाफ भी होगा। ओके, तो अब देखिए इसके अकॉर्डिंग ये दोनों इक्वेशन से PQ parallel and equal हो जाएगा SR के, ठीक है। तो ये PQRS एक ऐसा QUADRILATERAL है जिसका one pair of opposite side parallel है एंड इक्वल है, इसका मतलब PQRS एक पैरेललोग्राम हो गया। अब देखिए PQRS एक पैरेललोग्राम हो गया है एंड PQRS का ये डायगोनल है, ये डायगोनल हो गया ना, ये जो PQRS एक QUADRILATERAL बना है, जो पैरेललोग्राम जिसको हमने अभी प्रूव किया, इसका ये दोनों तो डायगोनल हो गया। एंड आपको पता है कि एक पैरेललोग्राम का डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करता है, इसका मतलब ये इक्वल टू ये हो गया एंड ये इक्वल टू ये हो गया, बस प्रूफ हो गया। हम लोगों को यही तो प्रूफ करना था ना कि ये इसके बराबर है एंड ये इसके बराबर है, तो ये प्रूफ हो गया। इसके लिए हमने क्या किया, ये जो QUADRILATERAL था तो इसमें ये जो PQRS से जो स्ट्रक्चर बना था इसको हमने पहले पैरेललोग्राम प्रूफ कर दिया। अब जब हमने इसको पैरेललोग्राम प्रूफ कर दिया तो पैरेललोग्राम का डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट करता है, तो इस तरह से ये सॉल्व हो गया। Next and last question, ABC is a triangle right angle at C. ABC एक ट्रिएंगल है ABC जो कि C इसमें राइट एंगल है। A line through the mid point M of hypotenuse AB, ये पॉइंट M है। A line through the AB and parallel to BC, BC के पैरेलल एक लाइन जा रहा है।
ये M है, ये पॉइंट M है, इंटरसेक्ट कर रहा है AC at D, इसको D point पे इंटरसेक्ट किया। आपको बताना है कि D mid point है AC का। तो ये क्वेश्चन तो ईजी है, ये तो सिंपली mid point theorem से प्रूफ हो जाएगा। ये इसके पैरेलल है एंड ये मिड पॉइंट है, तो ये मिड पॉइंट होगा ही mid point theorem से। तो फर्स्ट तो प्रूफ हो गया। सेकंड प्रूफ करना है कि MD perpendicular है AC के। MD, ये जो MD है ये AC पे परपेंडिकुलर है, तो देखिए ये इसके पैरेलल है, ठीक है। ये DM जो है पैरेलल है CB के एंड ये राइट एंगल है, तो ये भी राइट एंगल होगा। पैरेलल लाइन का ये प्रॉपर्टी होता है कि ये एंगल और ये एंगल हमेशा इक्वल होता है। जैसे मैं बहुत बार आपको बता चुका हूँ कि इस तरह से 1 2 3 4 5 6 7 8 एंगल इसमें फॉर्म होता है ना, तो 1 एंगल और 5 एंगल बराबर होता है, 2 और 6 बराबर होता है। ये देखिए 1 और 5 बराबर होता है, 1 इक्वल टू 5 होता है एंड ये 1 और 4 बराबर होता है वर्टिकली अपोजिट एंगल, तो इसके बराबर 4 होता है एंड 5 इक्वल टू 8 भी होता है। ये आपस में चारों इक्वल होता है। उसी तरह से ये 2 और 6 आपस में इक्वल हो जाएगा, तो इसी से ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल हो जाएगा। तो ये 90 डिग्री है तो ये 90 डिग्री हो जाएगा। इसका मतलब DM जो है परपेंडिकुलर है AC के। तो ये देखिए MD जो है परपेंडिकुलर है AC के, ये भी प्रूफ हो गया। सेकेंड है CM equal to MA, CM, ये देखिए ये CM हो गया। CM जो है इक्वल है MA के, CM equal to MA, ये दोनों को इक्वल प्रूफ करना है, इक्वल टू हाफ AB, ये AB के हाफ प्रूफ करना है। तो देखिए MA AB के हाफ तो होगा ही, ये मिड पॉइंट है ना, यहाँ पे हमने अभी प्रूफ किया डी, सॉरी ये क्वेश्चन में दिया हुआ है कि ये मिड पॉइंट है, इसका मतलब MA equal to half AB तो क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, ठीक है। ये वाला पार्ट तो क्वेश्चन में ही प्रूव्ड है। आपको प्रूफ करना है कि CM equal to MA होगा, आपको ये इक्वल टू ये प्रूफ करना है। तो ये दोनों ट्रिएंगल में देखिए, ये पहला ट्रिएंगल लीजिए एंड ये दूसरा ट्रिएंगल लीजिए, ये इसके इक्वल है क्योंकि ये मिड पॉइंट है, अभी हमने प्रूफ किया। ये देखिए BC intersect AC at D, sorry यहाँ नहीं, यहाँ देखिए D is the mid point of AC, D जो है AC का मिड पॉइंट है, तो ये इसके बराबर हो गया, ये दोनों में कॉमन है एंड ये एंगल और ये एंगल 90 डिग्री होगा, ये एक लीनियर पेयर है ना, तो ये अगर 90 डिग्री है तो ये भी 90 डिग्री ही होगा, ये एंगल 90 डिग्री तो ये भी 90 डिग्री, मतलब साइड एंगल साइड से ये दोनों ट्रिएंगल कॉन्ग्रुएंट हो गया, तो ये साइड इसके बराबर हो गया, तो CM equal to MA हो गया, ठीक है। तो CM equal to MA proof हो गया और ये दोनों क्वेश्चन में ही दिया हुआ है, तो ये क्वेश्चन भी आपका सॉल्व हो गया, मतलब ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया। अब इस चैप्टर का आप NCERT वाला क्वेश्चन वापस से अच्छे से खुद से सॉल्व कर लीजिए एंड उसके बाद अगर आपको कोई दूसरे बुक से क्वेश्चन सॉल्व करना है तो आप ये जितना भी कॉन्सेप्ट आप इसमें समझे हैं उसको अच्छे से अप्लाई कीजिएगा दूसरे क्वेश्चन में, तो आपका सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अगर उसके बाद भी आपको कहीं किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम आए तो आप मेरे से कमेंट में पूछिए। लेकिन दूसरा क्वेश्चन सॉल्व करने से NCERT से पहले NCERT का सारा क्वेश्चन आप खुद से सॉल्व कर लीजिए।
इस चैप्टर का PDF description में दिया गया टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। आप लोग वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.